सो, आज का हमारा फर्स्ट वर्ड है गणतंत्र दिवस। तो गणतंत्र दिवस को इंग्लिश में बोलेंगे Republic Day. Republic Day मतलब गणतंत्र दिवस। नेक्स्ट है संविधान। तो संविधान को इंग्लिश में बोलेंगे Constitution. Constitution मतलब संविधान। नेक्स्ट है लोकतंत्र। तो लोकतंत्र को इंग्लिश में बोलेंगे Democracy. Democracy मतलब लोकतंत्र। नेक्स्ट है लोकतांत्रिक देश। तो लोकतांत्रिक देश को इंग्लिश में बोलेंगे डेमोक्रेटिक कंट्री। डेमोक्रेटिक कंट्री मतलब लोकतांत्रिक देश। नेक्स्ट है राजतंत्र। तो राजतंत्र को इंग्लिश में बोलेंगे मोनार्की। मोनार्की मतलब राजतंत्र। नेक्स्ट है तानाशाही। तो तानाशाही को इंग्लिश में बोलेंगे डिक्टेटरशिप। डिक्टेटरशिप मतलब तानाशाही। नेक्स्ट है झंडा या फिर ध्वज। तो झंडा या फिर ध्वज को इंग्लिश में बोलेंगे फ्लैग। फ्लैग मतलब झंडा या फिर ध्वज। इसका एग्जाम्पल है हमारे प्रधानमंत्री कल झंडा फहराएंगे। हमारे प्रधानमंत्री कल झंडा फहराएंगे को इंग्लिश में बोलेंगे Our prime minister will hoist the flag tomorrow. Our prime minister will hoist the flag tomorrow मतलब हमारे प्रधानमंत्री कल झंडा फहराएंगे। नेक्स्ट है तिरंगा। तो हमारे तिरंगे में तीन कलर होते हैं। तो तिरंगा को इंग्लिश में कहेंगे ट्राई कलर। ट्राई कलर मतलब तिरंगा। नेक्स्ट है चक्र। तो इसे अशोक चक्र भी कहा जाता है। तो चक्र को इंग्लिश में बोलेंगे व्हील। व्हील मतलब चक्र। नेक्स्ट है तीली। तो जो अशोक चक्र में तीलियां होती हैं वो 24 होती हैं। तो तीली को इंग्लिश में बोलेंगे स्पोक। स्पोक मतलब तीली। नेक्स्ट है तोप। तोप को इंग्लिश में बोलेंगे कैनन। कैनन मतलब तोप। नेक्स्ट है परंपरा। तो परंपरा को इंग्लिश में बोलेंगे ट्रेडिशन। ट्रेडिशन मतलब परंपरा।
नेक्स्ट है सलामी। तो सलामी को इंग्लिश में बोलेंगे सल्यूट। सल्यूट मतलब सलामी। नेक्स्ट है समाधि। तो समाधि को इंग्लिश में बोलेंगे मैसोलियम। मैसोलियम मतलब समाधि। नेक्स्ट है परेड। तो परेड को इंग्लिश में परेड ही कहा जाता है। नेक्स्ट है सेना या फिर फौज। तो सेना या फिर फौज को इंग्लिश में बोलेंगे ट्रूप। ट्रूप मतलब सेना या फिर फौज। नेक्स्ट है देशभक्त। तो देशभक्त को इंग्लिश में बोलेंगे पैट्रॉयट। पैट्रॉयट मतलब देशभक्त। नेक्स्ट है देशभक्त या फिर राष्ट्र प्रेम। तो देशभक्त या फिर राष्ट्र प्रेम को इंग्लिश में बोलेंगे पेट्रॉयटिज्म। पेट्रॉयटिज्म मतलब देशभक्त या फिर राष्ट्र प्रेम। नेक्स्ट है देशद्रोही। तो देशद्रोही को इंग्लिश में बोलेंगे ट्रेटर। ट्रेटर मतलब देशद्रोही। नेक्स्ट है सांस्कृतिक कार्यक्रम। तो सांस्कृतिक कार्यक्रम को इंग्लिश में बोलेंगे कल्चरल प्रोग्राम। कल्चरल प्रोग्राम मतलब सांस्कृतिक कार्यक्रम। नेक्स्ट है लोक नृत्य। लोक नृत्य को इंग्लिश में बोलेंगे फोक डांस। फोक डांस मतलब लोक नृत्य। नेक्स्ट है राष्ट्रगान। तो राष्ट्रगान को इंग्लिश में बोलेंगे नेशनल एंथम। नेशनल एंथम मतलब राष्ट्रगान। नेक्स्ट है राष्ट्रगीत। तो राष्ट्रगीत को इंग्लिश में बोलेंगे नेशनल सॉन्ग। नेशनल सॉन्ग मतलब राष्ट्रगीत। नेक्स्ट है भाषण। तो भाषण को इंग्लिश में बोलेंगे स्पीच। स्पीच मतलब भाषण। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए। Cambo classes.